नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी के अपने इस YouTube channel Ayurvedic उपचार में। कैसे हैं आप सभी? I think स्वस्थ होंगे। अगर कोई सेहत संबंधी समस्या है या फिर सवाल है मन में तो लिख भेजें कमेंट्स के माध्यम से। हम आने वाले दिनों में उन टॉपिक्स पर आप सभी के लिए वीडियोज ज़रूर बनाएंगे। फिलहाल आइए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं हम सभी, अगर किसी के मुँह में छाले हो गए हैं तो बहुत समस्या होती है। खाना आप सही से खा नहीं पाते हैं, पानी तक कई बार तो आप सही से नहीं निगल पाते हैं, मुंह में सलाइवा नहीं बनता है और जब आप खाना नहीं खाएंगे तो आपकी पूरी बॉडी को विटामिन्स और मिनरल्स नहीं मिल पाएंगे, आपका किसी कार्य में मन नहीं लगेगा और आपका दिन परेशानी भरा गुजरेगा। तो मुंह के छालों को तुरंत ठीक करने के लिए क्या करें? आप अरहर की दाल जानते हैं, उसके पौधे अगर आसपास हैं आपके तो उसके पौधे की पत्तियों को लीजिए और उसे चबाइए, इससे आपके मुंह के छाले की समस्या कंट्रोल हो जाएगी। या फिर अमरूद, जी हाँ, अमरूद के पौधे से पत्तियां तोड़ लीजिए, उसको धो लीजिए, उससे चबाइए, आपके अगर मुंह में छाला है तो वो कंट्रोल हो जाएगा। वैसे तो अमरूद बहुत गुणकारी फल है, अगर इसका सेवन करते हैं आप यानी कि अमरूद का, तो आपको कब्जियत की शिकायत नहीं होगी, पाचन तंत्र सही रहेगा इससे। लेकिन इसकी पत्तियों को चबाने से आपके मुंह के छाले कंट्रोल हो जाते हैं। जी हाँ, तो ये कुछ एक ऐसी स्थिति है जिसमें आप तुरंत लाभ प्राप्त कर सकते हैं। इन दोनों में से किसी भी एक पौधे की पत्ती आपको जब मिल जाए तो आसानी से इसको बस आपको चबाना है और मुंह में जो लार बने उस वक्त सलाइवा बने उसको गिराते जाना है आपको, इससे आपको लाभ होगा। ये आज की वीडियो रही आप सभी के लिए। ऐसे ही नॉलेजफुल वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़ जाएं और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि नई वीडियोज आप सभी को सबसे पहले मिले। लाइक कीजिए, वीडियो पसंद आया तो शेयर कीजिए उन लोगों के साथ जिनको इसकी ज़रूरत है और कमेंट कीजिए आपके मन में कोई सेहत संबंधी सवाल है तो हम आने वाले दिनों में उन टॉपिक्स पर आप सभी के लिए वीडियोज ज़रूर बनाएंगे। फिलहाल आज के इस वीडियो में इतना ही, विदा लेते हैं इस एपिसोड से, जुड़ेंगे नए एपिसोड में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।